Hello dear friends, welcome back. इस लेसन में हम सीखने वाले हैं that how to connect Google Sites to subdomain. वो सब डोमेन आपका गूगल के डोमेन के ऊपर भी बना सकते हैं आप, चाहे वो बाहर जैसे गोडैडी है या नेम डॉट कॉम है उसके ऊपर भी बना सकते हो। तो फटाफट से देखते हैं जल्दी से। मैं आपको दोनों चीज़ें दिखाने वाला हूँ। आपका डोमेन गूगल पर है तो सब डोमेन कैसे बनेगा, और आपका डोमेन अगर बाहर है गोडैडी पे एग्जांपल के लिए तो कैसे बनेगा। फटाफट से देखते हैं। तो मेरा जो साइट्स बना रहा हूँ मैं, sites dot Google dot com, ये प्लस का जो साइन है मैंने इसके ऊपर क्लिक किया और यहाँ से मैंने एक वेबसाइट बनाई और मैंने उस पर मान के चलिए मेरी वेबसाइट रेडी है एग्जाम्पल के लिए, my website is ready, right, congratulations, website ready हो गई हमारी। अब इसको मुझे सब डोमेन से कनेक्ट करना है, राइट। तो यहाँ जब हम जाते हैं और मैंने अगर डोमेन गूगल से ले रखा है, अपने पर्सनल ईमेल आईडी से गूगल से डोमेन खरीद रखा है, तो ये जो दिखता है कस्टम डोमेन्स, ये सेक्शन दिखने लगता है। मैं हमेशा कहता हूँ कि आपको डोमेन गूगल डोमेन से लेना है और पर्सनल ईमेल आईडी से लेना है, राइट। तो ये कस्टम डोमेन दिखता है। स्टार्ट सेटअप पे क्लिक करेंगे। जब स्टार्ट सेटअप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ तीन ऑप्शन आपको आए हैं, राइट। पहला ऑप्शन कहता है आपसे कि गूगल डोमेन्स में से चूज़ कर लो, और दूसरा ऑप्शन कहता है थर्ड पार्टी से चूज़ कर लो, तीसरा ऑप्शन कहता है डोमेन खरीद लो। तो पहले ऑप्शन पे चलते हैं, गूगल डोमेन्स में से चूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास बहुत सारे डोमेन हैं, इनमें से मैं कोई सा भी चूज़ कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने ये चूज़ किया सुनील टेम्स डॉट कॉम। यहाँ पर मुझे सब डोमेन सिर्फ लिखना होता है। For example example dot Sunil Tams dot com बनेगी। नीचे टिक लगा हुआ है redirect root domain to this site. जो रूट डोमेन है सुनील टेम्स डॉट कॉम वो भी रीडायरेक्ट हो जाएगा, वो नहीं करना है तो इसको हटाएंगे, right. Example dot Sunil Tams dot com example sub domain है, डन कर देंगे, डन कर देंगे और पब्लिश कर देंगे। अगर आपका गूगल डोमेन से लिया हुआ है तो ये पब्लिश हो जाएगा और अगले पंद्रह बीस मिनट में आपका ये जो डोमेन है ये चालू हो जाएगा, राइट। Example dot Sunil Tams dot com तरीके से। तो यहाँ पर जब आप लिंक लेंगे तो आपको मिलेगा example dot Sunil Tams dot com home. तो ये सब डोमेन आपको मिल गया। ये गूगल डोमेन्स के मामले में बहुत ईजी है। अब सीखते हैं कि अगर हमारा डोमेन बाहर है, पहले तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ गोडैडी में। मेरा डोमेन गोडैडी पर है, राइट, गोडैडी पर है मेरा डोमेन। इस पर हमने लॉगिन कर लिया और यहाँ पर मान के चलिए हमारे बहुत सारे डोमेन हैं। कोई एक डोमेन देखेंगे हम जो एग्जाम्पल के तौर पर लेना है हमें। तो मान के चलिए मैं एक डोमेन ले लेता हूँ, ये हमारी है Thames studies dot in, Thames studies dot in है, इसके ऊपर मुझे सब डोमेन ऐड करना है। फिलहाल हम सब डोमेन वही रख लेते हैं एग्जाम्पल। तो यहाँ जाएंगे लेफ्ट में डीएनएस, डीएनएस में चले जाएंगे डोमेन के। जब भी हमें डोमेन ऐड करना होता है तो डीएनएस का यूज़ करते हैं, राइट। थोड़ा सा तो कुछ कन्फ्यूजन हुआ है, तो ये डीएनएस में नहीं आना, इस वाले डीएनएस में जाना है। ये थोड़ी सी मिस्टेक है भाई, ये गोडैडी नई नई चीज़ें निकालता रहता है ना, तो भी अब सब लोग नहीं नहीं तो डीएनएस में क्लिक करना है जहाँ डीएनएस रिकॉर्ड्स हैं, डीएनएस रिकॉर्ड्स। अब जाएंगे हम गूगल वेबसाइट पे, कस्टम डोमेन पे क्लिक करेंगे, ऐड, एक तो हो रखी है ऐड, उसको रहने दीजिए, नई कस्टम डोमेन ऐड करेंगे और यहाँ यूज़ करेंगे use a domain from a third party. Third party, third party कौन है हमारा, गोडैडी। और डोमेन क्या है हमारा जो हमने चूज़ किया है, Thames studies dot in, Thames studies dot in. और डोमेन सब डोमेन क्या रखना है मुझे, एग्जाम्पल, कुछ भी रख सकते हो आप, one two three four two five whatever, जो भी ठीक लगता है आपको रख सकते हो आप। एग्जाम्पल और टेम्स स्टडीज़ डॉट इन पर रखना है नेक्स्ट। तो अब ये मुझे स्टेप्स दे रहा है, क्या कह रहा है कि डीएनएस सेटिंग्स में जाइए, सी नेम में जाइए और एग्जाम्पल लिखिए। तो हम गए डीएनएस सेटिंग्स में, यहाँ पर ऐड न्यू रिकॉर्ड में गए, सी नेम में चले गए। उसके बाद क्या कह रहा है, सी नेम में जाने के बाद एग्जाम्पल लिखिए, एग्जाम्पल लिख दिया हमने। उसके बाद क्या कह रहा है कि सी नेम के डेस्टिनेशन में इसको टाइप कीजिए, dot com dot, dot com के बाद डॉट भी है, तो जो वो बोल रहा है एग्जैक्टली वो हमने डेस्टिनेशन में डाल दिया। फिर क्या कह रहा है, उसके बाद कुछ नहीं कह रहा, सबमिट कर दो, सेव कर दिया, सेव कर दिया हमने। रिकॉर्ड डेटा इज इनवैलिड, कहता है रिकॉर्ड डेटा इज इनवैलिड है, तो शायद ये स्पेस कोई था जिसकी वजह से इनवैलिड हो गया था, स्पेस वगैरह से भी इनवैलिड हो जाता है। तो यहाँ पर ये सब डोमेन यहाँ से भी हमारा सेट हो गया, हम डन पे क्लिक कर देंगे तो 40-45 मिनट में ये सब डोमेन भी चालू हो जाएगा। कहने का मतलब है कि ये अकेली वेबसाइट दो सब डोमेन पे सेट हो चुकी है। एक अकेली वेबसाइट को आप कितने भी सब डोमेन पे सेट कर सकते हो, बट उसका कोई लॉजिक नहीं है। आप अकेली वेबसाइट को किसी भी एक सब डोमेन पे सेट कर लो, चाहे दो पे कर लो। मैंने आपको गूगल से भी सिखा दिया, गोडैडी से भी सिखा दिया, इट्स वेरी वेरी ईजी। अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।